और अनेक राज्यों के नागरिक इस यात्रा में कुछ नो कुछ उनों ने घवाया हैं जिन लोगों ने अपना जीवन खोया हैं यह बहुत बड़ा दर्दनाक और वेदना से बिप परे मन को बिचलित करने वाला जिन परिवार जनों को इंजरी हुई हैं उनके लिए भी सरकार उनके उत्तम स्वास्त के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगी जो परिजन हमने खोये हैं वो तो वापिस नहीं ले पाएंगे लेकिन सरकार उनके दुख में परिजनों के दुख में उनके साथ हैं सरकार के लिए ये घटना त्यंत घंबीर है हर प्रकार की जांच के निर्देश दिये गए हैं और जो भी दोशी पाये गाएगा उसको सक्त से सक्त सजा हो उसे बख्सा नहीं जाएगा मैं उडिशा सरकार का भी यहां के प्रशाषन के सभी अतिकारीों का जिन्हों ने जिस त्वराँ से इस परित्तिती में अपने पाएगा जो भी समसादन थे लोकों की मदद करने का प्रयास किया भी यहां के नागरिकों का भी रुदैस अभिनेंदन करता हूं क्योंकि उन्हाने इस संकट की घड़ी में चाहे ब्लड डोनेशन का काम हो चाहे रिष्क्य आपरेशन में मदद की बात हो जो भी उनसे बन पड़ता था बनने का प्रयास किया है खास करके इस शेत्र के युवकों ने रात भर मेहनत की हैं मैं इस शेत्र के नागरीकों अभी आदर पूरवक नमन करता हूँ कि उनके सैयोग के कारण आपरेशन को तेज गती से आगे बढ़ा पाए रेलवे ने अपनी पूरी शक्ती पूरी वेवस्ताए रिस्क्य आपरेश और जल्द से जल्द ट्रैक रिस्टोर हो यातायात का काम तीजगती से फिर से आए इन तीनों दुरुष्टी से सुभी चारी दुरुप से प्रयास आगे बढ़ाया है लेकिन एक दुख की घड़ी में मैं आज श्थान पर जाकर के सारी चीजों को देखकर के आया हूँ अस्पताल में भी जो खायल नागरीक से उनसे मैंने बात की है मेरे पास शब्द नहीं है इस वेदना को प्रगट करने के लिए लेकिन परमात्मा हम शब को सक्ती दें कि हम जल्द से जल्द इस दुख की घड़ी से निकले मुझे पुरा भी स्वास है